बहुत बार ऐसा लगता है ना कि दूसरों की अच्छी रैंक आती है, दूसरों के मार्क्स अच्छे आते हैं और मेरी रैंक अच्छी नहीं आती है, ना ही मेरे मार्क्स अच्छे आते हैं, और हम सोचते रहते हैं कि अब मेरा कुछ नहीं होने वाला। तो सबसे पहले तो मैं ये बता देना चाहता हूँ कि this is a very normal thing. ये बस अकेले आपके साथ नहीं है, ये सबके साथ है। तो इसके बारे में तो आप सोचो ही मत। पर बात ये है कि तुमने ये जो डिसाइड किया था अच्छी रैंक लाने का, अच्छा कॉलेज लेने का, तो मेहनत करने कोई दूसरा थोड़ी आएगा, मेहनत भी तो तुमको ही करनी पड़ेगी। दूसरों की रैंक अच्छी आती है क्योंकि उन्होंने कहीं ना कहीं तुमसे ज़्यादा टाइम दिया है, तुमने वो अभी मेहनत की नहीं है, तुम्हारे अंदर वो कॉन्फिडेंस है ही नहीं अभी वो रैंक लाने का और वो कॉलेज लेने का। ऐसे क्या सोच रहे हो? सच ही बोल रहा हूँ मैं, यकीन करो। चलो झूठ ही सही, एक बार अपने सपनों के बारे में सोच कर तो देखो। यहाँ पर डरो मत कि मेहनत करूँगा और रिजल्ट आएगा कि नहीं। डर तो बिकाऊ है यार, कितना भी ले लो, मेहनत करो। चलो पहले ये बताओ, मेहनत कर भी सकते हो या नहीं? अगर कर सकते हो ना तो रिजल्ट के बारे में मत सोचो, सपने देखो और उनका पूरा करने के लिए मेहनत करो। और कितने ड्रॉप चाहिए यार, कुछ तो अपने डॉक्टर होने का ख्याल रख। चल पहले ये बता, मेहनत करना स्टार्ट क्यों किया था? मज़े करने के लिए किया था क्या? कि ये सोच लिया कि थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे और किसी गवर्नमेंट कॉलेज में सीट मिल जाएगी? मजाक चल रहा है क्या यहाँ पे? एक बार प्राइवेट कॉलेज में जाकर देखना, एम बी बी एस करने के लिए, पी जी करने के लिए कितने पैसे लगते हैं, और तुम सोच रहे हो कि बिना मेहनत के तुम्हें सीट मिल जाएगी। भाई सपनों की दुनिया से बाहर आ जा। यहाँ पर नाइनटीन सब्जेक्ट है और ना ही हम सुपरमैन हैं और ना ही हम आइंस्टीन हैं। पर जब टाइम थोड़ा ख़राब हो ना तो थोड़ा दिमाग भी ख़राब कर लेना चाहिए। जिन्होंने ये कहा था ना कि तुझसे कुछ नहीं होगा, तू कुछ नहीं कर पाएगा, उनको तो हमें करके दिखाना है। तो सोच क्या रहे हो, फिर से मौका देना चाहते हो क्या उन्हें फिर से बोलने का? यार इतने कमज़ोर हो ना तो ये वीडियो मत देखो यार, वीडियो को डिसलाइक कर देना, पर मेहनत करो। जो सपने देखे हैं ना उनका पूरा करने के लिए प्लान बनाओ। ये मत सोचो कि कब से मेहनत करना स्टार्ट करना है, आज से ही करना है, अभी से स्टार्ट करना है। हमें खुद को विश्वास दिलाना पड़ता है कि ये जो मुश्किल टाइम है ना, ये टेम्परेरी है, एक ना एक दिन तो चला ही जाएगा, बट उसके लिए अभी मेहनत करनी पड़ेगी। बट आज इस टाइम से, इस वक्त से हार मान ली ना तो ये वक्त हमें कभी आगे नहीं बढ़ने देगा। ये डर कभी अंदर से जाएगा ही नहीं, वो कॉन्फिडेंस कभी आएगा ही नहीं। और अगर आप पीछे हटने का सोच रहे हो तो आप बहुत ही गलत इंसान की वीडियो देख रहे हो।
मैं वो इंसान हूँ ही नहीं जो जल्दी से हार मान लूँ। मेरे साथ वाले भी मुझे भी कहते थे कि तुझसे कुछ नहीं हो पाएगा, कुछ नहीं कर पाएगा, रैंक नहीं आएगी। हालांकि उस टाइम जवाब तो मैं भी दे सकता था उन्हें। मैंने मेहनत की, रिजल्ट आया और जवाब देने की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि उनको जवाब मिल गया था। तो ये जो तुमने डिसाइड किया है ना कि अच्छी रैंक लाने का, अच्छा कॉलेज लेने का, अच्छी ब्रांच लेने का, बट जब तक खुद को विश्वास नहीं दिलाओगे, भूल जाओ इन सब के बारे में। लाखों लोग हैं यहाँ, दिन रात मेहनत करते हैं, या फिर तुम अपनी किस्मत के भरोसे हो। किस्मत के भरोसे तो वो रहता है जो मेहनत नहीं करता, और जो मेहनत करता है ना वो किस्मत का मोहताज नहीं होता। सो मेहनत करो, अच्छे से पढ़ो, जितना हो सकता है अपना हंड्रेड परसेंट दो। एंड जो अभी एग्ज़ाम आने वाला है इसमें ये सोच कर ही बैठो कि इस बार तो मुझे सिलेक्शन लेना ही लेना है। All the best.